तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. भाई अपडेट्स देने में भी क्या मस्त मजा आ रहा है। Tony Khan इस पॉइंट पे तो पागल से हो गए हैं ट्विटर पे, एंड सिर्फ Tony Khan नहीं, aew nxt के फैंस भी। अभी एक गजब का रिस्पॉन्स आया Tony Khan की साइड से। जस्ट मैं अभी वीडियो रिकॉर्ड करने से आ रहा था तो आया, तो मुझे लगा कवर कर लेते हैं इसको साथ साथ में। Tony Khan ने लिटरली बाल्ड होल ऐसा कह दिया है Shane McMahon and triple H को, ओपन कहा है। तो हाउस ऑफ रेसलिंग की तरफ से एक आर्टिकल आया था triple H and Shawn Michaels को लेके कि वो Tony Khan को इनडायरेक्टली एक मैसेज वगैरह डिलीवर करना चाहते हैं इस एनएक्सटी के एपिसोड से कि वेडनेसडे नाइट वॉर्स वगैरह हम हार गए या फिर जो भी है वो अलग बात है, लेकिन अब माहौल अलग है, हमसे हेड टू हेड मत जाओ। ये सारी बातें इस आर्टिकल के अंदर मेंशन करी गई थी। तो इसको लेके ट्वीट करा गया था, इसको कोट करते हैं Tony Khan एंड कहते हैं I have a message for them, and ये फोटो डाला इन्होंने, भाई पढ़ सकते हो, बैड ए होल। अब ये ए होल क्या है वो तुम पढ़ लो भाई खुद से। तो बेचारे triple H and Shawn Michaels जिनके सर पे बाल नहीं है, उनको कुछ इस तरीके से Tony Khan ट्रोल करते हैं, कहते हैं see you tonight at a special Tuesday night AEW Dynamite. तो यहाँ पे ओ ये तो राइम हो गया, special Tuesday night AEW Dynamite. तो यहाँ पे जो है भाई Tony Khan जा रहे हैं ऑल आउट, बिल्कुल लड़ने के लिए तैयार हैं। This is the real war जो कि Tony Khan को शायद चाहिए था, जो कि डब्ल्यू डब्ल्यू ने सामने से दे दिया इनको। एंड Tony Khan अभी ट्विटर पे वाइल्ड हैं बिल्कुल। इस पे देखो भाई मैं कहूँगा किसी को हेट नहीं करना है, ना Tony Khan को ना ही triple h को, वो तो डब्ल्यू डब्ल्यू को तो तुम करोगे ही नहीं, लेकिन ए डब्ल्यू को भी मत करो क्योंकि ये चीज़ टेम्पररी है, फन है, तो मज़े में लो, क्योंकि रेसलिंग में यही चीज़ सबसे इंटरेस्टिंग है। W C W W W के टाइम यही चीज़ जो है सबसे इंटरेस्टिंग माहौल बनाती थी रेसलिंग बिजनेस के अंदर। तो ये बहुत सही है, किसी को हेट करने की जरूरत नहीं है, दोनों साइड से मजे लो। हाँ भाई चुगली करो, झगड़े कराओ, दोनों साइड से मजे लो। तो Tony Khan ने कुछ ये कहा है यार, I really hope कि शॉन माइकल्स या फिर triple h की तरफ से कोई, triple h तो नहीं करेंगे, शॉन माइकल्स कैन do, या फिर डब्ल्यू डब्ल्यू का कोई सुपरस्टार करे, अब तो करना चाहिए क्योंकि ये बहुत बड़ी चीज़ हो गई। आ, कुछ करेगा कोई तो मैं आपको व्हाट्सएप चैनल पे बता दूंगा, ज्वाइन कर लो, लिंक है डिस्क्रिप्शन में। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं एनएक्सटी के ही बारे में। भाई एनएक्सटी को लेके इतनी सारी हाइप है, इतनी सारी हाइप है, मिस तो कर ही नहीं सकते हैं। सो क्या Kevin Owens भी आने वाले हैं एनएक्सटी के अंदर? अचानक से ट्विटर के ऊपर रूमर्स उठ गई है कि Kevin Owens आ रहे हैं एनएक्सटी में। इवन स्पोर्ट्स किरा ने भी प्रॉपर ट्वीट वगैरह लिख दिया इसके ऊपर कि Kevin Owens ने कंफर्म कर दिया कि वो आ रहे हैं। तो यहाँ पे एक ट्वीट जो है काफ़ी वायरल हुआ, यहाँ पे लिखा गया after last night I took a few hours to reflect with my best friend, then I thought of a great idea, I need to I need to kick somebody's ass right about now, I am looking for a fight, I will be there tonight. तो ये कुछ था इस ट्वीट के अंदर कहना है। एंड एनएक्सटी की एक प्रॉपर ग्राफिक थी Kevin Owens की, रियल सी लगने वाली, इसको पोस्ट करा गया था। इसके ऊपर आर्टिकल्स वगैरह कुछ लोगों ने तो लिख दिए, बाद में डिलीट करना पड़ गया क्योंकि एक्चुअली एक फेक अकाउंट की तरफ से ट्वीट था। यूजर नेम अगर आप देखोगे तो यहाँ पे फाइट की जगह फाइथ लिखा हुआ है। तो यहाँ पे जो है Kevin Owens का एक फेक अकाउंट था ये, जिसने खुद को Kevin Owens की तरह प्रिटेंड करते हुए ट्वीट करा है। एंड आजकल ये चीज़ ट्विटर पे बहुत चल रही है, लोग गजब फंस जा रहे हैं, स्पेशली जब से ब्लू टिक आया है। वैसे इसमें तो ब्लू टिक नहीं है, लेकिन जब से ब्लू चेक मार्क आया लोग ऐसे ही फंस जाते हैं कि अरे भाई तो रियल है, बाद में पता चलता है कि फेक है। सेम चीज़ हो रही सेम ही इनके साथ में, उनको लेके भी फेक ट्वीट जो है घूम रहे हैं ऐसे इंटरनेट पर पूरे।
हालांकि ये दोनों अभी अनाउंस नहीं है, लेकिन हो सकता है, देखो सरप्राइज हो सकता है, लेकिन डब्ल्यू डब्ल्यू ने कंफर्म नहीं किया है। तो अगर कोई ऐसा कंफर्मेशन वगैरह आपको ट्वीट दिखे तो अच्छे से वेरीफाई करो, जाके अकाउंट पे फॉलोअर्स चेक करो कि कितने हैं, फॉलोअर्स से अंदाज़ा लगाओ कि रियल है या फेक है। ये फेक ट्वीट्स हैं, हालांकि स्टिल सरप्राइज कुछ भी हो सकता है एनएक्सटी में, इस पॉइंट पे तो कुछ भी हो सकता है, अंडरटेकर आ सकते हैं तो कुछ भी हो सकता है भाई, तो ऐसे में हो तो सकता है, लेकिन ये एक फेक ट्वीट था तो इस पर ज़्यादा कुछ बिलीव करने लायक है नहीं। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं Logan Paul के बारे में। क्या Logan Paul जो हैं वो क्राउन जूल के अंदर आने वाले हैं? क्राउन जूल एक मेजर शो है, you know आपको भी पता है कि डब्ल्यू डब्ल्यू यहाँ पे बहुत सारे मेन स्ट्रीम से सुपरस्टार्स लाती है या फिर लेजेंड्स लाती है, तो ऐसे में डब्ल्यू डब्ल्यू लेजेंड्स तो लाएगी ही लाएगी, पूरा ट्राई मारेगी डब्ल्यू डब्ल्यू अपनी साइड से, फुल अटेम्प्ट करेगी कि जितने लेजेंड्स हो सके ले आ सके, जितने ये पुल कर पाएंगे कर पाएंगे। बाकी जो है यहाँ पे रही बात मेन स्ट्रीम सुपरस्टार्स की, जैसे Logan Paul बैड बनी, तो बैड बनी के तो कोई भी चांसेस नहीं है। Logan Paul को लेके चांसेस थोड़े बनते हैं सऊदी के शोज़ वगैरह में, क्योंकि Logan Paul यूजुअली उसी अराउंड जो है इधर उधर बॉक्सिंग मैचेस करते रहते हैं वहाँ पे। तो ऐसे में Logan Paul क्या क्राउन जूल में आने वाले हैं, क्या इनको लेकर स्टेटस? लेकिन उससे पहले आपको बता दूं कि जो Logan Paul हैं अभी शायद तेरह या चौदह या पंद्रह अक्टूबर इसके आसपास डिलन डेनिस से फाइट करने वाले हैं, इनका मैच होने वाला है एंड काफ़ी हाइप्ड मैच है, शायद मैं उस चीज़ को देखूंगा अभी, क्योंकि डिलन डेनिस ने काफ़ी कुछ इंटरनेट पर खिचड़ी पका दी है Logan Paul की फियांसे को लेके, काफ़ी कुछ उनको लेके बकवास करी है <laughs> डिलन डेनिस ने। तो इनकी बीफ चल रही थी इंटरनेट के ऊपर, इनकी लड़ाई चल रही थी। तो ऐसे में Logan Paul और डिलन डेनिस की फाइट जो है काफ़ी ज़्यादा अभी हाइप के अंदर है। तो ऐसे में Logan Paul का डब्ल्यू डब्ल्यू को लेके कुछ भी करंट स्टेटस ऐसे अच्छे से रिवील हुआ नहीं है, लेकिन फिर भी बताया जा रहा है कि क्राउन जूल के अंदर अगर चांसेस की बात करें तो काफ़ी नेगेटिव में है, Logan Paul जो है आपको देखने को नहीं मिलेंगे, ऐसा कुछ बताया जा रहा है। तो Logan Paul आपको क्राउन जूल में अपीयर होते हुए नहीं देखने को मिलेंगे, उनका स्टेटस अनक्लियर है फिलहाल, वो डब्ल्यू डब्ल्यू के अलावा अलग चीज़ों में बिजी हैं। Logan Paul कहते हैं कि मैं डब्ल्यू डब्ल्यू से गायब थोड़ी हुआ हूँ, डब्ल्यू डब्ल्यू में आऊँगा, कम्पीट करूँगा, लेकिन कब करेंगे क्वेश्चन ये है। रेसलमेनिया में तो कंफर्म है, लेकिन उसके लिए वो रिटर्न कब करेंगे एंड किसके साथ फ्यूड करेंगे, that is the question. Maybe हो सकता है रॉयल रंबल के अंदर उनका रिटर्न हो एंड फिर से कोई वायरल मोमेंट वो दे के जाएँ, लेकिन क्राउन जूल के अंदर सऊदी अरेबिया के अंदर करेंटली कोई भी चांस नहीं है कि Logan Paul आपको देखने को मिलेंगे, ऐसा कुछ बताया जा रहा है। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली अपडेट के बारे में। क्या कल aew Sasha Banks यानी कि मर्सिडीज मोने को लाने वाली है, क्या इनका इन रिंग डेब्यू करा देगी aew अपने शो में? क्योंकि कल का शो काफ़ी स्पेशल है इनके लिए, हमारे यहाँ तो कल हो गया, उनके लिए तो आज रात है, तो हमारे यहाँ कल सुबह है। तो ऐसे में ये लोग काफ़ी हाइप कर रहे हैं अपने इवेंट के लिए। फैंस का मानना है कि maybe Mercedes Moné, maybe Sasha Banks आ सकती हैं aew के इस स्पेशल डायनामाइट में, स्पेशली Tony Khan का बर्थडे एंड इतनी बड़ी वाली जंग हो रही है, वॉर हो रही है, तो ऐसे में कुछ सरप्राइज aew पक्का करेगी। ऑलरेडी काफ़ी कुछ इन्होंने भी किया है कंफर्म, तगड़ा मैच कंफर्म किया है एडी किंगस्टन मिनोरू सुजुकी का, एडम कोपलैंड यानी कि एज वर्सेस डायनासोर का, साथ में Sasha Banks जो है आपको देखने को मिल सकते हैं ऐसा मानना है। लेकिन सोर्सेज के अकॉर्डिंग एज सच कुछ भी क्लैरिफिकेशन नहीं है, लेकिन आउट एंड नोवेयर अगर कुछ हो जाए तो वो काफ़ी अलग बात हो जाएगी। लेकिन अभी के हिसाब से Sasha Banks एडवर्टाइज नहीं है, रूमर्ड है, चांसेस हैं, नॉट श्योर ये चीज़ होगी या फिर नहीं। एंड क्या इस लास्ट पॉइंट पे इलेवेंथ आवर पे क्या Tony Khan Sasha Banks Mercedes Moné को बुला पाएंगे, क्वेश्चन वह है। लेकिन अभी के हिसाब से Sasha Banks शायद आपको देखने को मिल भी सकती है, नहीं भी। आखिरी स्टोरी कवर करते हैं tribal chief Roman Reigns and Solo Sikoa को लेकर है। इनको लेके क्या प्लान है? देखो इनका मैच तो कंफर्म है कि आगे होगा। एक अपडेट मैंने आपको बताई थी कि रोमन का जो मैच है, जो शेड्यूल है, वो काफ़ी स्टैक्ड है रेसलमेनिया तक। एंड अगर रोमन वहाँ पे टाइटल रिटेन करते हैं तो देन और कुछ नई फ्यूड्स आपको रेसलमेनिया के बाद स्टैब्लिश होते हुए दिखेगी। एंड काफ़ी सारे फ्यूड्स अभी से भी रूमर्ड है, Roman versus LA Knight, Roman versus Solo Sikoa, Roman versus Randy Orton, Roman versus heel Drew McIntyre, Roman versus CM Punk में भी इन फ्यूचर। तो कई सारे मैचेस हैं जो कि पेंडिंग में है। And specially Roman versus Solo Sikoa को लेके अपडेट आई थी कि डब्ल्यू डब्ल्यू के पास प्लान्स इनका मैच होगा एंड इसका टीजर भी हमें देखने को मिला समर स्लैम में, तो इनका मैच तो गारंटी होने वाला है। एंड अभी बताया जा रहा है कि जो रोमन का रिटर्न होगा स्मैकडाउन में, इस रिटर्न के बाद ये जो रोमन का रेसलमेनिया तक का रन होने वाला है, ऑलमोस्ट रोमन रेगुलर ही रहेंगे, मतलब उतने तो नहीं रहेंगे लेकिन फिर भी पहले से तो बेटर रहेंगे। तो ऐसे में इस रन में solo sikoa को लेके कुछ और टीजर्स आएंगे, solo sikoa और थोड़े भड़केंगे रोमन के ऊपर, थोड़ा ये जो कॉन्फ्लिक्ट वाला एंगल है डब्ल्यू डब्ल्यू और चलाने वाली है रोमन और solo sikoa के बीच में, ये कुछ बताया जा रहा है। तो डोंट बी सरप्राइज्ड आपको अगर solo sikoa रोमन के बीच में टेंशन ज़्यादा जनरेट होते हुए देखने को मिले तो यही डब्ल्यू डब्ल्यू के प्लान्स हैं एंड मे बी वो इम्प्लीमेंट कर सकते हैं इस roman reigns return के बाद। फिलहाल गाइस इस वीडियो के लिए बस यही अपडेट्स है एंड I hopes आपको वीडियो से इन्फॉर्मेशन मिली हो। मिली हो तो वीडियो को लाइक किए बिना कहीं मत जाना भाई, शेयर करना, सब्सक्राइब करना चैनल को ऐसे ही डब्ल्यू डब्ल्यू की फास्टेस्ट न्यूज़ रूमर अपडेट्स के लिए। फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम, ट्विटर पे, व्हाट्सएप चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। मिलता है नेक्स्ट ऑफर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।